हम लोग के बहुत सुविधा मिला है। दो दो बार राशन उठाते हैं, यहाँ पर सड़क बन जाते हैं, निकलते हैं घर में से मुखड़िए ढह जाते हैं। वो अखिलेश क्या किया है? कुछ नहीं किया है, कुछ नहीं किया है।
अखिलेश कुछ नहीं किया है।
वो करता है, मियाँ लोग में करता है। हम लोग के कुछ मिला है? यहाँ पर 2-2 हजार रुपया हम लोग के खाता में आता है, दो दो बार राशन उठाते हैं, सब कुछ करता है। वो मिलता है,
राशन सबको मिलता है, ऐसा तो नहीं है कि बीच में से चला जाए कोई और ले जाए
बीच में से नहीं जाता है। हर महीने में हम लोग 2 राशन उठाते हैं।
मुख्यमंत्री की कुर्सी पे किसको बैठा रहे हैं?
परम पूज्य yogi आदित्यनाथ जी महाराज फिर से आएंगे जी।
अच्छा, akhilesh yadav से कोई नाराजगी क्यों नहीं उनको?
नहीं, अभी तो akhilesh yadav जो है फिर से आएंगे तो गुंडागर्दी बढ़ जाएगी, थाने पर दलाली उनकी कार्यकर्ता करना चालू कर देंगे।
राहुल गांधी हो या akhilesh yadav हो, सोने के चम्मच लेकर जन्म हुए हैं, बाप के नाम पर आए हैं वो।
अच्छा, तो akhilesh yadav कह रहे हैं कि यूपी की जो जनता है वो ठगी गई है 5 साल और इस साल बदलाव चाहती।
ठगी नहीं गई है। ऐसा है कि बता रहा हूँ कि मतलब 10 साल जौन बा कि मुलायम सिंह को और अखिलेश को आदमी मतलब देखा है, बसपा को भी देखा है, लेकिन 5 साल में जो काम हुआ है कि उससे लोग मतलब संतुष्ट हैं, बहुत संतुष्ट हैं।
कुछ महिलाएं हैं यहाँ पे, इनसे बातचीत करते हैं। आपका नाम क्या है माता जी?
गीता देवी।
गीता देवी जी, ये बताइए 3 तारीख को आपके यहाँ चुनाव होना है, वोट डालने जाएंगी आप?
हाँ जी, जाएंगे वोट डालने।
तो क्या महिलाओं के मन में क्या चल रहा है?
महिलाओं के मन में yogi जी चल रहा है, modi जी। हाँ, yogi जी, modi जी। हाँ, yogi जी, modi जी, कोई नहीं दिख रहा है।
और कुछ akhilesh yadav नहीं दिख रहे हैं?
हाँ, सब yogi जी करते हैं, yogi जी को मैं जानती हूँ।
अच्छा, क्या काम किया है महिलाओं के लिए?
महिलाओं के लिए हम लोग के बहुत सुविधा मिला है।
हाँ, क्या मिला है आप लोगों को?
दो दो बार राशन उठाते हैं, यहाँ पर सड़क बन जाते हैं, निकलते हैं घर में से मुखड़िए ढह जाते हैं। वो अखिलेश क्या किया है? कुछ नहीं किया है, कुछ नहीं किया है।
अखिलेश कुछ नहीं किया है।
वो करता है, मियाँ लोग में करता है। हम लोग के कुछ मिला है? यहाँ पर 2-2 हजार रुपया हम लोग के खाता में आता है, दो दो बार राशन उठाते हैं, सब कुछ करता है। वो मिलता है,
राशन सबको मिलता है, ऐसा तो नहीं है कि बीच में से चला जाए कोई और ले जाए।
बीच में से नहीं जाता है। हर महीने में हम लोग 2 राशन उठाते हैं। अगर ना हिंदू के बढ़ाया है, ना मियाँ के बढ़ाया है, कोनो जात के ना बढ़ाया है, सबको मिला है राशन। हाँ, सबके साथ सबके विकास होता है।
अखिलेश भी बोल रहे हैं कि मैं आया तो सब दूंगा,
वो आएगा ना, आके दिखा गया है। आज जो कर रहा है वो के छोड़ दिया जाए, आज जो नहीं करता है वो के देखा जाता है।
तो फिर से yogi जी को ही लाना है,
हाँ, हम लोग को yogi जी के लिए आना है। हाँ, नहीं चाहिए,
akhilesh yadav नहीं चाहिए। आपका क्या नाम है?
फूलपति देवी।
ये बताइए, मतदान होने वाला है 3 तारीख को, वोट डालने जाएंगी आप? क्या चल रहा है मन में?
yogi बाबा।
yogi बाबा?
हाँ,
yogi बाबा ही चल रहे हैं मन में, akhilesh yadav नहीं आ रहे मन में? थोड़ा
नहीं नहीं, हमने के अलावा कोई नहीं, yogi बाबा मन में है, कोई शंका नहीं है।
कोई शंका नहीं है?
हमके जब से बानी है तब से फूल पर दे ले जा yogi बाबा। हाँ, नहीं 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 नहीं, हमने के बाल बच्चा वही से जियत रहे।
साइकिल नहीं दिखाई दे रहा
हाँ, yogi बाबा हर तरह से हमने के बाल बच्चा का अथी हुआ है।
किया है yogi बाबा ने, क्या क्या मिला है आप लोगों को?
हाँ, पैसा मिला है और दवाई के मिल रहा है, राशन मिल रहा है।
सब कुछ घर घर लाइटिंग बनवा दी। हम लोग बाहर जाते हैं। हाँ, घर घर लाइटिंग बनवा दिया है।
5 साल में।
हाँ, जय श्री राम, जय yogi. हाँ,
हर हर modi, जय श्री राम, जय श्री राम।
उधर akhilesh yadav कहते हैं कि बाबा ने 5 साल कुछ नहीं किया है, सिर्फ चिलम लेके घूमते हैं बाबा और धुआं उड़ाने का काम किया है।
जी, वो उनका काम है, कहने दीजिए ना, क्या फर्क पड़ता है।
तो वो तो कह रहे हैं कि साइकिल चिलम पर भारी है, टक्कर है इस बार।
ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। आइए ना, 32 मेडिकल कॉलेज पे बात करते हैं, ऑल इंडिया मेडिकल साइंसेज बात,
वो कहते हैं कि रोजगार पे बात नहीं करती है सरकार।
रोजगार बढ़ेगा ना। कोरोना काल में तो हर स्टेट, हर गवर्नमेंट, हर दुनिया के हर गवर्नमेंट परेशान है, तो उस पर तो बात अभी करना हम थोड़ा अच्छा नहीं समझते हैं, इनको और मौका देंगे
तो क्या akhilesh yadav जो वादे कर रहे हैं कि मैं आया तो IT sector में 2.5 लाख रोजगार दूंगा, तो क्या युवा जो वोटर्स हैं उनकी तरफ जाएंगे इन सब वादों को देखते हुए?
जी। पहले एजुकेशन लेवल को बढ़ाइए, मेडिकल की सीटों को बढ़ाइए, और तब पहले ग्राउंड लेवल पे काम करिए। अभी क्या है, बेसिक शिक्षा में प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है, वहाँ पढ़ाई नहीं हो रही है, माध्यमिक शिक्षा में पढ़ाई नहीं हो रही है, इंटर कॉलेजों में पढ़ाई अच्छा नहीं है। तो पहले हम निचले स्तर के एजुकेशन को सही करेंगे, फिर आईआईटी की तरफ जाएंगे, या कोई भी एजुकेशन है वो इंटर के बाद शुरू होता है।
अच्छा, मुख्यमंत्री किसको बना रहे हैं?
मुख्यमंत्री हम इस बार फिर एक बार सोच समझ के yogi आदित्यनाथ जी को एक बार फिर मौका देने जा रहे हैं।
क्या नाम है आपका?
बबलू जायसवाल नाम है हमारा।
हाँ, ये बताइए मुद्दा क्या चल रहा है मन में कि वोट डालेंगे तो क्या मन में होगा, आने वाली सरकार से क्या चाहिए, 5 साल कैसे रहे, ये सब चल रहा होगा ना मन में?
देखिए मैडम, अभी जो है फाजिलनगर विधानसभा में दूसरी बार गंगा सिंह कुशवाहा यहाँ के विधायक रहे हैं। उनका कार्यकाल बहुत बढ़िया रहा है और सारे लोगों से मिलना जुलना, दुख दर्द में जाना आना, और आम एक कार्यकर्ता अगर उनके दरवाजे पर चल जाए अपनी समस्या को लेकर के तो उसको तुरंत निस्तारण उसका करते हैं।
अच्छा, मतलब विधायक जी सुनते हैं, गायब तो नहीं रहते हैं 5 साल ऐसे चुनाव?
जी हाँ, नहीं, ये अपने विधानसभा में ही रहते हैं और जब चाहे कोई कार्यकर्ता उनसे बात कर ले वो उसको बुरा नहीं मानते, जिस स्तर का भी हो उसका निस्तारण करते हैं वो।
अच्छा, इधर स्वामी प्रसाद मौर्य भी मैदान में है, तो उनकी तरफ?
स्वामी प्रसाद मौर्य अभी तो पड़ौना को भगाए हुए हैं और फाजिलनगर में इनको जगह मिला, लेकिन यहाँ की जनता फिर से इनको जहाँ से चले हैं वहाँ फिर पहुँचाने का कार्य करेगी।
अच्छा, फिर से पहुंचा रहे हैं। तो मुख्यमंत्री की कुर्सी पे किसको बैठा रहे हैं?
जी, परम पूज्य yogi आदित्यनाथ जी महाराज फिर से आएंगे। जी
अच्छा, akhilesh yadav से कोई नाराजगी क्यों नहीं है उनको? क्यों?
नहीं, अभी तो akhilesh yadav जो है फिर से आएंगे तो गुंडागर्दी बढ़ जाएगी, थाने पर दलाली उनकी कार्यकर्ता करना चालू कर देंगे।
अच्छा, वो तो नई सपा की बात कर रहे हैं कि एक नई समाजवादी पार्टी लेके
और यहाँ बिजली
पुरानी सपा है वो, नया थोड़ी है
आएंगे।
अभी akhilesh yadav
क्या बोल रहे हैं?
वो पुरानी। राम प्रसाद जायसवाल अभी जो बता रहा हूँ, जो वो पुरानी जो कि वो सपा है, और akhilesh yadav सोने के चम्मच लेकर पैदा मतलब हुए हैं, ठीक है ना। आज yogi modi जो जमीन से मतलब वो सब वो लोग आए हैं लोग, वो पॉपुलरिटी मतलब उनकी मतलब काफ़ी है।
मतलब खुद के बल पे बने हैं।
हम खुद के बल पर बनाए हैं।
जी संघर्ष के बल पर बने।
राहुल गांधी हो या akhilesh yadav हो, सोने के चम्मच लेकर जन्म हुए हैं, बाप के नाम पर आए हैं वो।
अच्छा, तो akhilesh yadav कह रहे हैं कि यूपी की जो जनता है वो ठगी गई है 5 साल और इस साल बदलाव चाहती है।
अभी नहीं गई ऐसा है कि बता रहा हूँ कि 10 साल जौन बा कि मुलायम सिंह को और अखिलेश को आदमी मतलब देखा है, बसपा को भी देखा है, लेकिन 5 साल में जो काम हुआ है कि उससे लोग मतलब संतुष्ट हैं, बहुत संतुष्ट हैं।
क्या काम हुआ है?
रोड है, लाइट है, किसान वाला जौन बा की अथी आ रहा है, कोरोना काल में जौन बा की yogi जी जौन बा की पूरा मतलब मिल रहा है।
सबको मिलता है राशन वगैरह सबको
Yogi जी जौन बा की जो कोरोना काल में जो है पूरे मतलब फील्ड में रहे, लेकिन Akhilesh Yadav या राहुल गांधी किसी ने जौन बा की रोड पर आया नहीं, सब अपने जौन बा घर। वो तो यहाँ तक कर दिया Akhilesh Yadav कि modi के जौन बा वैक्सीन है, वो गुमराह मतलब किए वहाँ पे लोगों को, कहे कि जौन बा की modi का वैक्सीन है, लेकिन आज उनके अंदर जौन जब हुआ मतलब कोरोना तो खुद जौन बा वहाँ पे लगवा रहे हैं, सब लगवाए ना वैक्सीन। तो इस देश के मतलब लोगों से मतलब गुमराह किए वो कि ये मतलब ये modi का वैक्सीन है। भाई मान लिया वैक्सीन है, मतलब उसको मतलब जो है बनाए हैं वो सब, तो इस परिवर्तन नहीं।
परिवर्तन नहीं चाह रहे हैं आप लोग?
इस बार yogi जी आएंगे, श्योर आएंगे yogi जी, इसमें।
इधर आगे आ जाइए आप। क्या नाम है आपका?
ये बोलिए। हाँ, प्रेम नारायण सिंह है।
प्रेम नारायण सिंह जी, वोट डालने जाएंगे, मन में क्या होगा, किसको मौका देना है?
हाँ, भाजपा को, yogi जी को देंगे।
yogi जी को देंगे?
हाँ, मुख्यमंत्री। हाँ हाँ,
Akhilesh Yadav को क्यों नहीं देंगे?
हाँ, काम काल उनका अच्छा नहीं है ना।
काम अच्छा नहीं लगा Akhilesh Yadav?
हाँ, नहीं नहीं, बिजली भी नहीं मिलता, रोड भी नहीं मिलता।
क्या बिजली भी नहीं दे? अभी बिजली आती है कितने घंटे आती
हाँ, 16 घंटा 18 घंटा, 16 घंटा 18 घंटा।
है? मुख्यमंत्री ठान के बैठे कि बाबा जी को ही फिर से बनाना है।
हाँ, फैन। हाँ, हाँ, बाबा जी बनाए।
तो यहाँ लोगों का सीधा कहना है कि यूपी में एक बार फिर से बाबा जी की सरकार चाहिए और बुलडोजर ही चलेगा। आपको क्या लगता है यूपी में कौन आने वाला है? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए।